प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है INDORE जिले की चिट्ठी। आलेख मनिंद्र कुमार दुबे, वाचन स्वर शेख महजबीन अलमास। INDORE में जी ट्वेंटी सम्मेलन के तहत चौथी रोजगार कार्य समूह की बैठक का आयोजन किया गया। इसके पहले तीन बैठकें जोधपुर, गुवाहाटी और जिनेवा में आयोजित की गईं। पहले और दूसरे दिन अधिकारी स्तर की बैठकों में असंगठित क्षेत्र को संगठित करने के साथ साथ इसका मजदूरों पर सामाजिक प्रभाव, बदलाव और सुधारों पर चिंतन किया गया। बैठक के अंतिम दिन जी ट्वेंटी देशों के चौबीस श्रम और रोजगार मंत्रियों के अलावा विशेष आमंत्रित देशों के श्रम एवं रोजगार से जुड़े एक सौ पैंसठ प्रतिनिधियों ने भागीदारी की। इस दिन मंत्री स्तरीय घोषणा के प्रारूप और परिणाम दस्तावेजों को अंतिम रूप दिया गया। रोजगार कार्य समूह की बैठक में अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधियों ने भारत के राष्ट्रीय करियर सेवा एनसीएस पोर्टल ई श्रम में रुचि और जिज्ञासा जाहिर की है। गौरतलब है कि विश्व में असंगठित मजदूरों का यह सबसे बड़ा डेटाबेस संग्रह है। देश के गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने पिछले दिनों INDORE में संभागीय बूथ कार्यकर्ता सम्मेलन के साथ प्रदेश में 2023 के विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार अभियान की शुरुआत की। श्री शाह ने कार्यकर्ताओं से प्रदेश सरकार की उपलब्धि जन जन तक पहुंचाने का आग्रह करते हुए प्रदेश में एक बार फिर भाजपा सरकार बनाने का संकल्प लेने का आह्वान किया। प्रदेश में विकास योजनाओं की जानकारी देते हुए उन्होंने कहा कि मध्यप्रदेश में इक्यानवे लाख नब्बे हजार किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत उन्नीस हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं। वहीं जल जीवन मिशन से प्रदेश के साठ लाख बाईस हजार घरों में नलों से पेयजल मिलने लगा है। स्वच्छता अभियान के तहत अस्सी लाख घरों में शौचालय बनाए गए। INDORE जिले में सात से बारह अगस्त, ग्यारह से सोलह सितंबर एवं नौ से चौदह अक्टूबर दो हजार तेईस तक तीन चरणों में सघन मिशन इंद्रधनुष अभियान चलाया जाएगा। पांच वर्ष तक के बच्चों और गर्भवती माताओं के लिए चलाए जाने वाले इस टीकाकरण अभियान के लिए यूविन पोर्टल लॉन्च किया जाएगा। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर बी एस सतैया ने बताया कि यूविन पोर्टल पांच कार्य प्रणालियों में कार्य करेगा। मध्यप्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी की पोलो ग्राउंड स्थित जांच प्रयोगशाला को अगले दो वर्षों की राष्ट्रीय स्तर की मान्यता मिली है। कंपनी के प्रबंध निदेशक अमित तोमर ने बताया कि National Accreditation Board for Testing and Collaboration Laboratory से INDORE स्थित प्रयोगशाला को 15 जुलाई 2025 तक की मान्यता मिली है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने INDORE जिले के सांवेर में इकतालीस करोड़ रुपए से अधिक की लागत के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन किया। उन्होंने ग्राम पंचायत मांगलिया में नौ करोड़ बानवे लाख रुपए की लागत से बनने वाले पेयजल आवर्धन निर्माण कार्य का भूमि पूजन एवं उनतीस करोड़ बत्तीस लाख रुपए की राशि के निर्मित छह बैराजों का लोकार्पण किया। भारतीय प्रबंध संस्थान आईआईएम INDORE अब देशभर के स्थानीय निकायों को स्वच्छता में उत्कृष्ट बनने का प्रशिक्षण देगा। संस्थान के निदेशक प्रोफेसर हिमांशु रॉय ने बताया कि इस केंद्र में देशभर के स्थानीय निकायों के अधिकारी अपशिष्ट प्रबंधन और स्वच्छता के गुर सीखेंगे। INDORE जिले में मतदाता सूची के पुनरीक्षण के तहत इकतीस अगस्त तक मतदाता सूची में नाम जोड़ने, संशोधन और निरसन की कार्यवाही की जा रही है। संत शिरोमणि गुरुदेव रविदास समरसता यात्रा का तीन अगस्त को INDORE जिले में प्रवेश करने पर जनप्रतिनिधियों ने अभिनंदन किया। प्रदेश में महिलाओं के लिए शुरू की गई मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना का प्रदेश स्तरीय सम्मेलन INDORE जिला मुख्यालय पर आयोजित किया गया। सम्मेलन में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश भर की एक करोड़ पच्चीस लाख से अधिक हितग्राही महिलाओं को लाडली बहना योजना की एक हजार रुपये की दूसरी किस्त जारी की। INDORE में खेल के दौरान चोटिल होने वाले खिलाड़ियों के इलाज के लिए अत्याधुनिक सेवाओं से युक्त Buti advance sports injury rehabilitation centre शुरू किया गया है। इस केंद्र की स्थापना अहमदाबाद की वैज्ञानिक लेखिका एवं प्रोफेसर विमला बूटी के बूटी फाउंडेशन से मिली तीस लाख रुपए की सहयोग राशि से की गई है। INDORE में चौबीस एवं पच्चीस अगस्त को छब्बीसवीं राष्ट्रीय ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया जाएगा। वहीं INDORE जिले में पर्यावरण को बेहतर बनाने के लिए हरियाली महोत्सव मनाया जा रहा है। INDORE जिले में इस बार मानसून मेहरबान है। जिले में अब तक छह सौ छियानवे दशमलव पांच मिलीमीटर यानी लगभग साढ़े सत्ताईस इंच औसत वर्षा दर्ज की जा चुकी है। जिले की चिट्ठी समाप्त।